नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, नवरात्रि के पावन अवसर में माता रानी के नौ रूपों की पूजन का विधान है। आदिकाल से यह परंपरा चली आ रही है कि जो भी भक्त माता रानी के नवरात्रों के दौरान नौ दिन का व्रत रखते हैं, माता की पूजा करते हैं, पूजन के उपरांत अष्टमी तिथि या नौवीं तिथि के दिन कन्या भोज अवश्य कराते हैं। कन्याओं को अपने घर बड़े ही आदर पूर्वक आमंत्रण देकर आते हैं। कन्याएं जब उनके घर आती हैं तब उनके घर पर बुलाने के बाद उनके पैर धोते हैं, उनका पूजन करते हैं, आसन पर बिठाकर अपनी योग्यता अनुसार उन्हें भोजन करवाते हैं और जाते वक्त उन्हें कुछ उपहार या फिर दक्षिणा देते हैं। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी गुप्त चीज के बारे में बताएंगे, एक ऐसी ही क्रिया के बारे में बताएंगे जिसे अगर आप कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी का विशेष आशीर्वाद आप पर और आपके पूरे परिवार पर बना रहता है। दोस्तों, इस भौतिक युग में माता लक्ष्मी की सभी को आवश्यकता है, सभी को अपनी मनोकामनाएं पूरी करनी है। माता रानी के नौ रूपों में, नौ कन्याओं के रूप में माता रानी अलग-अलग प्रकार से लोगों की, भक्तों की मन की इच्छाओं को पूरा करती है। आप भी अगर अपनी मन की कोई भी ऐसी इच्छा है जो आप पूरी करवाना चाहते हैं तो इस नवरात्रि में आप कन्याओं का भोजन कराते समय ही यह काम कर देंगे तो आपकी इच्छाएं पूरी अवश्य हो जाएंगी। दोस्तों, जब भी कन्या पूजन किया जाता है तो उससे एक दिन पहले ही कन्याओं को अपने घर आने का आमंत्रण दिया जाता है। जब कन्याएं आपके घर आए तो आपको उनके लिए एक लाल रंग का आसन बिछाना है। आसन बिछाने के बाद आपको कुछ कमल के फूल लेकर आने हैं और उनकी पंखुड़ियां आपको कमल के उस फूल की पंखुड़ियों को आपको उस आसन पर बिखेर देना है। अगर आप कमल के फूल की पंखुड़ियां लाने में असमर्थ हो तो आप गुलाब के फूल की पंखुड़ियों को भी आप बिखेर सकते हैं। ध्यान रहे कि गुलाब या तो लाल हो या फिर सफेद हो। दोस्तों, माता लक्ष्मी हमेशा ही कमल के फूल पर विराजमान रहती हैं और उन्हें लाल गुलाब अत्यंत प्रिय है। इसीलिए माता रानी की यानी कि माता लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए आपको अपने घर में जब माता कन्या को बुलाएंगे तो माता के स्वरूप में, मां लक्ष्मी के स्वरूप में आप उन्हें देखें और ऐसा अनुभव करें कि आपने कमल के पुष्प पर आपने उन्हें बिठाया है। इसीलिए आप आसन पर कमल के पुष्प की कुछ पंखुड़ियां बिखेर दें और माता लक्ष्मी का ही रूप मानकर उन कन्याओं का आप पूजन करें और उन्हें भोग लगाएं। जाते समय कुछ दक्षिणा दें। ऐसा मात्र करने से आपके घर में पूरे साल ही माता लक्ष्मी का वास रहेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय माता दी, जय मां लक्ष्मी।